आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है jyotish Urja में। आज हम बात करेंगे घर की छत के बारे में। हमारे आसपास बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो नकारात्मकता और सकारात्मकता दोनों दे सकती हैं। तो घर की छत को किस प्रकार से इस्तेमाल किया जाए जिससे आपके घर में हमेशा पैसे हैं जो बरसात की तरह आपके घर में आते रहें। अगर आप इस प्रकार के उपाय जानना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको हमेशा ही ऐसी जानकारियाँ प्राप्त होती हैं जिससे आपके घर में धन संपदा आती रहती है। जिस प्रकार से घर का वास्तु जीवन से जुड़े सुख दुख, उपलब्धि, सफलता असफलता, पारिवारिक शांति, कलह, धन साधन सब पर अपना नकारात्मक और सकारात्मक प्रभाव डालता है, उसी प्रकार से घर की छत भी वास्तु का एक अहम हिस्सा मानी जा सकती है, जिसे अक्सर हम लोग भूल जाते हैं और ध्यान ही नहीं देते। मैंने कई घर ऐसे देखे हैं जहां पर बहुत सारा कबाड़ छत पर इकट्ठा करके रख दिया जाता है, जहां आप अगर ऐसा काम करते हैं तो आपके घर में कलेश, धन का अभाव, व्यापार में हानि, ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। सुनने में एक बहुत ही आश्चर्यजनक बात मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर छत पर कुछ छोटी-मोटी वस्तुएं स्थापित करने से ना केवल धन का लाभ होने लगता है, कई ऐसी चीज़ें हैं अगर वो छत पर पड़ी हैं तो धन के भंडार भी खाली होते देखे गए हैं। इसलिए आपको अपने घर की छत का बेहद ध्यान से इस्तेमाल करना चाहिए। छत को आप ऐसा मत समझें कि वहाँ किसी ने जाना नहीं है, वहाँ पर कोई बैठता नहीं है, इस कारण से आप उस पर कबाड़ फेंक दें। घर की छत को शनि का कारक माना जाता है। जब घर की छत को गंदा रखते हैं तो इसका प्रभाव आपके व्यापार पर पड़ता है। घर की छत साफ होनी चाहिए। छत पर कभी भी कबाड़ ना रखें, उसे स्टोर ना बनाएं। घर की छत आपकी सफलता का वो मुकाम है जिस पर पहुंचकर आप अपने आर्थिक और सामाजिक स्तर को पूरा आंकते हैं। इसलिए हमेशा छत साफ सुंदर और अच्छी होनी चाहिए। आर्थिक और सामाजिक स्तर आपका उतना ही सुदृढ़ होगा जितनी आपके घर की छत साफ है। भूल कर भी छत पर कबाड़ कभी ना रखें। कभी भी घर का बचा हुआ सामान जो आप इस्तेमाल भी नहीं करते इकट्ठा करके छत पर नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास होने लगता है। आपके सर के ऊपर यानी कि आपकी छत पर नकारात्मक ऊर्जा है तो आप हल्का महसूस कैसे कर सकते हैं? आपका जीवन दुखमय बन जाता है और ऐसे में नकारात्मक ऊर्जा का विकास होता चला जाता है और जीवन में वो वो समस्याएं आपको घेरे रहती हैं और आपको पता भी नहीं चलता कि इन समस्याओं का कारण क्या है। इसलिए छत को हमेशा साफ सुथरा रखें और कई ऐसी वस्तुएं हैं जो आपको बिल्कुल भी छत पर नहीं रखनी चाहिए, जैसे घर का टूटा हुआ सामान, टूटे हुए बर्तन, टूटे हुए दर्पण, ये सब चीज़ें आपको छत पर नहीं रखना चाहिए।
कोई भी इलेक्ट्रॉनिक सामान, तस्वीरें, पलंग, घड़ी, दीपक, झाड़ू, मग, कप, ऐसी चीज़ें जो टूटी हुई हैं या आप यूज़ नहीं करते हैं तो उनको घर में बिल्कुल भी छत पर नहीं रखना चाहिए। इससे मानसिक परेशानियां झेलनी पड़ती हैं। ये भी माना जाता है कि अगर वास्तु दोष उत्पन्न हो गया तो माँ लक्ष्मी का आगमन कभी नहीं होगा, वो रुक जाता है। आपके घर से माँ लक्ष्मी रुष्ट हो जाती हैं और दरिद्रता का वास होने लगता है। इसलिए आपको इस प्रकार से माँ लक्ष्मी को रुष्ट नहीं करना है, तो ये सब चीज़ें आप बिल्कुल भी ना करें। अब मैं आपको वो बात बताने वाली हूँ जो अगर आपने कर लिया तो आपके जीवन में हमेशा रौनक बनी रहेगी, हमेशा आपके जीवन में इंद्रधनुष के सातों रंग अपनी रश्मियाँ बिखेरते रहेंगे और आपका जीवन सुख और समृद्ध बना रहेगा। आज के ये दो उपाय अगर आपने कर लिए तो आपके जीवन में बेहतर प्रभाव आ सकते हैं। घर की छत के ऊपर सबसे पहले तो बरसात का पानी इकट्ठा करके रख लें। इसे आप किसी बोतल में भी रख सकते हैं, मिट्टी के पात्र में भी रख सकते हैं। मिट्टी का घड़ा ले लें, उसमें आप बरसात का पानी इकट्ठा कर लें और उसको ढक कर रख दें, या आप किसी कांच की बोतल में डालकर उसको छत पर रख सकते हैं, पर आप उसे इस तरह से रखें कि वो बोतल टूटे नहीं। और इस बरसात के पानी को कभी-कभी अपने घर में छिड़काव भी कर लें। ऐसा करने से सकारात्मकता बनी रहेगी और आपके जीवन में कभी धन की समस्या नहीं आएगी और इस बरसात के पानी की तरह घर में धन भी बरसात की तरह बरसता रहेगा। तो ये बहुत ही सिंपल सा छोटा सा उपाय है, आपको कुछ भी ज़्यादा नहीं करना, आपका कोई पैसा खर्च नहीं होगा। बस घर की छत के ऊपर आपने एक घड़ा रखना है जिसमें बरसात का पानी भरा हुआ होना चाहिए। इस घड़े को ढककर रखें, इस बोतल को ढककर रखें अगर आप इसको बोतल में जमा करके रखते हैं, और इसे कभी-कभार घर में छिड़क दिया करें। ऐसा करने से सारी नकारात्मकता जाती रहेगी और घर में सुख समृद्धि आती रहेगी। अब दूसरे उपाय की मैं बात बताने वाली हूँ। ये उपाय भी बहुत आराम से आप लोग कर सकते हैं। चीनी भरी हुई बोरियां मिलती हैं, उस बोरी को आपको लेकर आना है। वो बोरी चीनी की होनी चाहिए। अगर आप खाली बोरी भी कहीं से लेकर आते हैं तो ध्यान रहे उसमें चीनी भरी हुई होनी चाहिए। और चीनी अगर आप नहीं बोरी भरकर लेकर आना चाहते तो आप खाली बोरी लेकर आएँ, पर वो चीनी की होनी चाहिए। आपने खाली बोरी को छत पर रख देना है। मानते हैं इस प्रकार से भगवान कुबेर की कृपा बनी रहती है। भगवान कुबेर आपकी छत पर आकर निवास करने लगते हैं। इस उपाय को करने से आपको बेहतर प्रभाव देखने को मिलेंगे। घर की छत साफ हो और उस पर चीनी की एक बोरी रख दें और बरसात का भरा हुआ पानी रख दें, फिर देखिए कैसे चमत्कार होते हैं और कैसे धन नहीं आता। धन को आकर्षित करने की इन चीज़ों को अगर आप घर में रखते हैं तो आपके जीवन में बदलाव आना निश्चित है। करके देखिए, आजमा के देखिए, अनुभवों को शेयर ज़रूर कीजिए। आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ किसी और वीडियो में नए विषय के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।